हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं और एक नए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट के बारे में जो कि राजनीतिक यानी political science के हैं और ये सेट नंबर फाइव है। तो यदि आप किसी दूसरे सब्जेक्ट के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट को देखना चाहते हैं तो वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और यदि आप हमारे हर अपडेट से जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, केंद्र राज्यों के प्रशासनिक संबंध भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में दिए गए हैं? तो इसका सही आंसर होगा अनुच्छेद तीन सौ बावन से तीन सौ छप्पन। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था की विशेषता है तो इसका सही आंसर होगा जाति, धर्म और राष्ट्रीय हित। गोवा भारतीय गणतंत्र का हिस्सा कब बनाया गया? तो इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ इकसठ। निम्नलिखित में से किसे भारतीय संविधान की समवर्ती सूची में रखा गया है? तो इसका सही आंसर होगा जनसंख्या नियोजन तथा परिवार नियोजन को। निम्नलिखित में से कौन भारत का लगातार दो बार राष्ट्रपति बना? तो इसका सही आंसर होगा राजेंद्र प्रसाद। राष्ट्रपति देश में आपात स्थिति की घोषणा निम्नलिखित में से किससे लिखित परामर्श प्राप्त करने के बाद ही कर सकता है? तो इसका सही आंसर होगा संघीय मंत्रिमंडल। संविधान सभा के सम्मुख किसने संविधान की प्रस्तावना प्रस्तावित की थी? तो इसका सही आंसर होगा पंडित जवाहरलाल नेहरू। स्थानीय एमपी तथा एमएलए गण निम्नलिखित में से किसके पदेन सदस्य होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा जिला परिषद के। मौलिक अधिकारों पर निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं? तो इसका सही आंसर होगा उच्चतम न्यायालय द्वारा। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में स्थानीय निकायों पर राज्य सरकार का कोई नियंत्रण नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा नियम निर्धारण। लोकप्रिय प्रभुसत्ता का समर्थन किया था तो इसका सही आंसर होगा टी एच ग्रीन ने। किसी अधिनियमित संविधान का सबसे पहला उदाहरण है तो इसका सही आंसर होगा अमेरिकी संविधान। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे लोकसभा का अभिरक्षक कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा लोकसभा अध्यक्ष। अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष को कौन नियुक्त करता है? तो इसका सही आंसर होगा राष्ट्रपति। योजना आयोग किस क्षेत्र में कार्य करता है? तो इसका सही आंसर होगा भारतीय अर्थव्यवस्था। भारत में पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी किसकी है? तो इसका सही आंसर होगा योजना आयोग। केंद्र और राज्य सरकार के बीच धन के बंटवारे के संबंध में कौन राय देता है? तो इसका सही आंसर होगा वित्त आयोग। संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका सही आंसर होगा राष्ट्रपति।
केंद्र व राज्यों के मध्य वित्त का बंटवारा किया जाता है तो इसका सही आंसर होगा वित्त आयोग की सिफारिश पर। निम्नलिखित में से कौन सा सांविधिक निकाय नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा योजना आयोग। प्रस्तावना का वह प्रावधान जो सभी वयस्क नागरिकों को मतदान का अधिकार प्रदान करता है, क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर होगा प्रजातंत्र। संगठनात्मक शासन व्यवस्था को सर्वप्रथम किस देश ने अपनाया? तो इसका सही आंसर होगा कनाडा। भारत का संविधान भारत को कैसे वर्णित करता है? तो इसका सही आंसर होगा राज्यों का संघ। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक तत्व ग्रहण किए गए हैं तो इसका सही आंसर होगा आयरलैंड से। भारतीय संसद में शामिल है तो इसका सही आंसर होगा लोकसभा और राज्यसभा। बजट पहले किसके द्वारा पारित किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा लोकसभा। लोकसभा के लिए प्रथम आम चुनाव कब हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ बावन ईस्वी। कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा को भेजता है? तो इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। कौन सी लोकसभा के चुनाव चार चरणों में संपन्न हुए? तो इसका सही आंसर होगा चौदहवीं। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के कितने सदस्यों को नामित किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा बारह। लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती है? तो इसका सही आंसर होगा जनसंख्या के आधार पर। लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? तो इसका सही आंसर होगा पाँच सौ बावन। विदेशों को भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन निम्नलिखित में से कौन करता है? तो इसका सही आंसर होगा लोकसभा अध्यक्ष। किसी राज्य के राज्यपाल को निम्नलिखित में से किसकी शक्ति नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा विधानसभा स्थगित करने की। भारत में पंचवर्षीय योजना अंतिम रूप से अनुमोदित की जाती है तो इसका सही आंसर होगा राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा। वित्त आयोग क्या है? तो इसका सही आंसर होगा पंचवर्षीय निकाय। वित्त आयोग की स्थापना किसके द्वारा होती है? तो इसका सही आंसर होगा राष्ट्रपति। राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी निम्नलिखित में से कौन होता है? तो इसका सही आंसर होगा एडवोकेट जनरल। भारत में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो इसका सही आंसर होगा राष्ट्रपति। तो फ्रेंड्स, अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।